आज से ठीक एक साल पहले Xiaomi ने Pad 6 सीरीज़ लॉन्च की थी और अब एक साल बाद Xiaomi Pad 7 series launch करने वाला है। प्रीवियस वीडियोस में मैंने Xiaomi Pad 7 के काफ़ी लीक्स एंड rumours कवर किए हैं। अभी तक जितने बार भी लीक्स एंड rumours आए हैं, मैंने हर बार एक ना एक वीडियो अपलोड की है और अब फिर से कुछ नई rumours ऑनलाइन आई हैं। इसीलिए मैं आज की ये वीडियो लेकर आया हूँ जिसमें मैं आपको सारी leaks and rumours, specifications, launch date और ऑफिशियल लुक के बारे में बताने वाला हूँ। तो चलिए शुरू करते हैं बिना ज़्यादा टाइम वेस्ट किए। अगर आपने मेरी पुरानी वीडियोस Xiaomi Pad 7 को लेकर नहीं देखी हैं तो अब देखने की भी ज़रूरत नहीं है, क्योंकि मैं वो सारे फीचर्स जो मैंने प्रीवियस वीडियोस में कवर किए थे वो इस वीडियो में भी कवर करूंगा। इस सीरीज में दो मॉडल्स लॉन्च होने की उम्मीद है, Pad 7 and Pad 7 Pro। Latest leak smart Pikachu ने शेयर की है जिसमें Launch Date के बारे में कुछ इन्फॉर्मेशन मिलती है। स्मार्ट पिकाचू के अकॉर्डिंग Xiaomi Pad 7 series इसी साल थर्ड क्वार्टर में लॉन्च होगी। थर्ड क्वार्टर अगर आपको नहीं पता तो मैं आपको बता दूं कि थर्ड क्वार्टर में तीन मंथ्स आते हैं, जुलाई, अगस्त एंड सितंबर। Launch Date के बाद अगर मैं इसका ऑफिशियल लुक की बात करूं तो इसका लुक काफ़ी हद तक Xiaomi Pad 6 series जैसा ही होगा, लेकिन डायमेंशंस जैसे कि थिकनेस या विड्थ या लेंथ में ज़रूर Xiaomi चेंजेस कर सकता है। One of the tipster has also revealed that क्योंकि Xiaomi अब कार्स भी मैन्युफैक्चर करने लगी है तो इसमें आपको कार यूज़ का भी फीचर मिलेगा इस टैबलेट में, जिसकी हेल्प से आप इस टैबलेट को कार से भी कनेक्ट कर पाएंगे। लास्ट वीडियो में भी मैंने बताया था कि Xiaomi Pad 7 के स्पेसिफिकेशंस बहुत ही कम हैं, लेकिन Pad 7 Pro के काफ़ी स्पेसिफिकेशंस लीक हुए हैं, जिसमें से डिजिटल चैट स्टेशन ने भी काफ़ी रिवील किए हैं, जैसे कि इसमें स्नैपड्रैगन 8 जेन 3 चिपसेट मिलेगा। बेटर परफॉर्मेंस के लिए स्नैपड्रैगन का बहुत ही अच्छा प्रोसेसर है, काफ़ी फास्ट है। डिस्प्ले भी लार्जर मिलेगी 7 Pro में, 12.45 इंच स्क्रीन साइज होगा जिसका with a whopping refresh rate of 144 hertz. Pad 7 और Pad 7 Pro दोनों में 16 बाई 10 का एस्पेक्ट रेशियो होगा, जिसकी वजह से डिस्प्ले में जो व्यूइंग एक्सपीरियंस आएगा वो भी काफ़ी कमाल का होगा। Xiaomi ने अपने सभी रिसेंटली लॉन्च्ड टैबलेट्स में 10,000 mAh की बैटरी दी है। इस टैबलेट में भी 10,000 mAh की पावरफुल मैसिव बैटरी मिलेगी along with 120 watt fast charge support. Pro variant को 3C सर्टिफिकेशन साइट पर भी स्पॉट किया जा चुका है, जिससे काफ़ी हद तक कंफर्म हो जाता है कि Xiaomi Pad 7 series बहुत ही जल्द लॉन्च होने वाली है। कैमरा भी Xiaomi Pad 6 सीरीज की तरह इसमें काफ़ी डिसेंट मिलेगा। डुअल रियर कैमरा सेटअप होगा जिसमें 50 मेगापिक्सल का प्राइमरी सेंसर होगा और बेटर साउंड क्वालिटी के लिए क्वाड स्पीकर्स मिलेंगे डॉल्बी एटमॉस सपोर्ट के साथ। सभी फीचर्स Xiaomi Pad 7 Pro के हैं। वहीं अगर हम नॉन प्रो वेरिएंट की बात करें तो इसकी अभी लीक्स कुछ भी सामने नहीं आई हैं, सिर्फ ये पता चला है कि इसमें स्नैपड्रैगन 8 जेन 2 चिपसेट मिलेगा। फीचर्स के बाद अगर प्राइस की बात करूं तो Xiaomi Pad 6 सीरीज के कंपैरिजन में Xiaomi Pad 7 सीरीज की प्राइस ज़्यादा होगी, क्योंकि स्मार्टफोन्स और टैबलेट्स के कंपोनेंट्स काफ़ी महंगे हो गए हैं। अभी लास्ट कुछ टाइम में काफ़ी प्राइस हाइक हुआ है इनके कंपोनेंट्स में। इसी वजह से रिसेंटली जो भी स्मार्टफोन्स या टैबलेट्स लॉन्च हुए हैं उनमें भी एकदम से प्राइस हाइक देखने को मिला है। फिलहाल जो भी इन्फॉर्मेशन लीक्स या rumours के थ्रू Xiaomi Pad 7 series के बारे में अवेलेबल थी वो आपको इस वीडियो में बता दी गई है। इसके अलावा जैसे ही कोई और इन्फॉर्मेशन आएगी वो भी आपको बता दी जाएगी। आज के लिए बस इतना ही। Thank you so much. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye till then.